आज हम लगवग अपना सारा काम कम्प्यूटर के माध्यम से करते हैं वो चाय पढ़ाई हो या फिर ओफिस का काम कम्प्यूटर का यूज लगवग सारी कम्पनीज करती है जैसे जैसे समय बीटता जा रहा है कम्प्यूटर उतना ही सक्षम होता जा रहा है किसी भी काम को करने में बड़ बड़े कॉलिजिस और स्कूल भी आज स्टडी के लिए कम्प्यूटर को एक बहतर साधन मानते हैं नासा इसरो जैसे रिसर्स सेंटर काफी एडवांस कम्प्यूटर्स का यूज करते हैं जिससे उन्हें अपने प्रोजेक्ट को पूरा करने में काफी मदद मिलती है कम्प्यूटर्स कम समय में ही इंसानों की जरूरत बन गया है जिससे आज ये दुनिया तरक्की करते जा रही है अगर हम ये कहे कि आज हम कम्प्यूटर पर निर्वर है तो साइद ये गलत नहीं होगा क्या होगा जब कम्प्यूटर और इंसान आमने सामने होंगे क्या कम्प्यूटर सच में इंसानों से ज़्यादा इंटलिजेंट होगे है क्या कम्प्यूटर आज इंसानों पर राज कर रहे है कंप्यूटर इंसानों द्वारा बनाया गया एक आदूनिक मसीन है जो आज के समय में लगवक हर काम करने में सक्षम है जिसने हमारे जीवन को असान बना दिया है और हमारे लिए मददगार भी सावित हुआ है कंप्यूटर ने इंसानों के कई अविस्कार को पूरा करने में important role लिवाया है क्योंकि कंप्यूटर की काम करने की speed बहुत तेज है जो मुश्किल से मुश्किल चीजों को बहुत असानी से solve कर देता है कंप्यूटर एक साथ कई कामों को कर सकता है इसकी storage capacity की चमता भी बहुत होती है कंप्यूटर हमेशा correct काम करता है ये कभी भी गलती नहीं करता इसलिए इसे बड़े बड़े काम के लिए यूज किया जाता है ताकि जब कोई result निकले वो एकदम correct हो कंप्यूटर एजूकेशन के छेतर में भी बहुत अच्छा काम करता है ये एजूकेशन को आसान बनाता है आज एजूकेशन इतना आसान बन गया है कि आप उसे घर बैठे ले सकते हैं जिससे आपकी knowledge बड़ेगी और आप एक अच्छे इंसान बनेंगे ये आपका समय बचाने में भी बहुत ज़्यादा मदद करता है कंप्यूटर के तेज स्पीड के कारण ये अपना काम बहुत जल्दी कर लेता है वैसे तो आप जाते ही होंगे आज हमारे life में time कितना important हो गया है time की कमी के कारण हमारा बहुत सा काम तो होई नहीं पाता है कंप्यूटर ने इस problem को भी solve की है कागजों का निर्मार करने के लिए आज जंगलों से हम लगतार पेड़ों को कारते जा रहे है जिससे हमारा environment का सलतूलन बिकरते जा रहा है जो एक बहुत बड़ी समस्या है जिसे computer ने काफी हद तक कम किया है हम अपने data को computer के अंदर store करके रख सकते हैं जिससे पेड़ों के कटर में कमी आएगी क्या हम इन सभी बातों से ये कह सकते हैं कि computer आज इंसानों से ज़्यादा ताकतवर और intelligent हो गया है आप अपने विचार कमेंट वोक्स में लिख सकते हैं computer इंसानों से ज़्यादा intelligent हो ये वर्तमान समय में संभब नहीं क्यूंकि computer को इंसानों द्वारा बनाया गया है और computer को चलाने के लिए इंसानों की जरूरत पड़ती है लेकिन सायद आने वाले टाइम में computer इंसानों से ज़्यादा ताकतवर होगा और इनकी intelligence इंसानों से कई गुणा अधिक होगी जो उसे इंसानों से कई गुणा intelligent बनाएगी अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को like करे, share करे, commit करे और हाँ अगर आपने हमारे चैनल को अब तक subscribe नहीं किया है तो जल्दी से subscribe करके बगल वाला bell icon ओन करे धन्यवाद